एक बार फिर से पारस को काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिप्लाई देते हुए Sidharth Shukla के लिए Stand लिया है devoleena bhattacharjee ने। जी हाँ, दरअसल यहाँ paras chhabra ये बात कर रहे थे कि Sidharth Shukla ने जब आखिरी दिनों में, आखिरी वक्त में, आखिरी टास्क में पारस को बचा लिया था तो इस बात की खुशी पारस को बहुत ज़्यादा हुई थी जो अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि सिद्धार्थ कभी भी इस तरह की कोई चीज़ किया नहीं करते थे। उन्हें लगा था कि वो पारस की नहीं बल्कि शहनाज और आरती की मदद कर देंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो इस बात पर देवोलीना ये कहती हुई नजर आई, हाँ तो ये बात सही है ना, पारस सिद्धार्थ ने तुम्हारा साथ दिया क्योंकि उन्हें पे बैक भी करना था और अपने दोस्तों का भी हमेशा ही उन्होंने साथ दिया, और इसी के साथ साथ तुम्हारे लिए इसलिए भी वो सिद्धार्थ आखिरी वक्त में खड़ा हुआ क्योंकि सिद्धार्थ जानता था कि तुम्हें बचाना ज़रूरी रहेगा। तुमने आखिरी टास्क में उसका साथ दिया था, उसे बचा लिया था। तो पारस इस बात पर यह कहते हुए नजर आए कि यार ऐसी तो बात कोई नहीं थी कि मैं घर से चला जाता, तो उसने मुझे बचा लिया, अनएक्सपेक्टेड था, मैं उस बात को लेकर खुश हुआ, नहीं तो वो शहनाज और आरती का ही तो हमेशा साथ दिया करता था। तो इस बात पर देवोलीना कहती हुई नजर आई कि हमेशा से ही उन्होंने, यानी कि सिद्धार्थ ने अपने दोस्तों का साथ दिया है। बात रही अगर शहनाज की, शहनाज को बचाने की, तो शहनाज का साथ टास्क में सिद्धार्थ ने दिया नहीं। उसके पीछे का रीज़न यही था कि वो जानता था कि शहनाज की अपनी आर्मी है, अपने फैंस हैं जो शहनाज को बचा सकते हैं। तो सिद्धार्थ ने अपने ही बाकी दोस्तों को हमेशा बचाया है। और देवोलीना सिद्धार्थ की ये बात को समझती हुई बहुत अच्छे से नजर आई और पारस को अच्छे से जवाब देती हुई भी देखी गई है।
Audio Jungle.